Hello students, this is Dr. Shikha Gupta. Welcome to my channel Commerce Classes. Previous lectures में हम material cost variance के दो न्यूमेरिकल कर चुके हैं। अभी करते हैं labour cost variance. बात करते हैं labour cost variance क्या है। Labour cost variance से पहले बात करेंगे कॉस्ट वेरिएंस क्या है। किसी भी प्रोडक्ट की कॉस्ट में वेरिएंस क्यों आता है, वेरिएंस का मीनिंग क्या है। मान लेते हैं हम पेन प्रोड्यूस करते हैं, एक कंपनी है जो पेन प्रोड्यूस करती है, उसने सोचा स्टैंडर्ड कॉस्ट, उसने सोचा कि पेन की कॉस्ट फोर रुपीज़ होनी चाहिए, फोर रुपीज़ ईच पेन, और एक्चुअल कॉस्ट आई फोर पॉइंट टू फाइव रुपीज़। अब ये जो फोर से फोर पॉइंट टू फाइव हो गई कॉस्ट, वो क्यों हो गई, वो क्यों हुई, उसके पीछे रीजन क्या थे? ये पॉइंट टू फाइव का जो डिफरेंस आया इसके पीछे के रीजन क्या थे, इसको हम बोलते हैं Varianceanalysis. ठीक है, अब ये वेरिएंस, ये वेरिएंस तीन वजह से आ सकता है, materialvariance, labour variance और ओवरहेड वेरिएंस। ये तीन रीजन से हो सकता है। या तो मटेरियल का प्राइस हमने कुछ सोचा था और मटेरियल कुछ प्राइस का पड़ा, या मटेरियल हमने कुछ क्वांटिटी सोची थी और कुछ और बढ़ी, तो ये हम सारी एनालिसिस हम मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस में कर चुके हैं। अभी हम बात कर रहे हैं labour cost variance की। Labour cost variance में क्या होगा, हमने सोचा था कि इस पेन को बनाने में लेबर लगेगी वन पॉइंट फाइव रुपीज, ठीक है, और लेबर लगी वन पॉइंट सेवन फाइव। ये जो पॉइंट टू फाइव का डिफरेंस आया है ये कैसे आया, ये क्यों आया, ठीक है। यहाँ पर जो पॉइंट टू फाइव का डिफरेंस आया है लेबर की कॉस्ट में, उस वेरिएंस की एनालिसिस करना ही क्या है, labour cost varianceanalysis. ठीक है, अब बात करते हैं labour cost variance की। फर्दर मैं आपको इसे मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस से लिंक करके बताती हूँ। अगर आपने नहीं पढ़ रखा अभी मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस तो रिकमेंड करूंगी आप मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस एक बार इससे पहले पढ़ लें, labour cost variance से पहले मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस पढ़ लें, आपको इजी हो जाएगा labour cost variance समझना। तो मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस को यहाँ लिख लेते हैं, मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, और यहाँ लिख लेते हैं labour cost variance.
अब लिंक करते चले जाते हैं। प्रीवियस वीडियोस में मैं आपको मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस के जितने भी फॉर्मूलाज थे उनके पीछे क्या लॉजिक्स रहे हैं वो बता चुकी हूँ, ठीक। अगर आपने नहीं पढ़ा है या नहीं देखा उस वीडियो को तो आप प्लीज़ देख लें। आप जिस तरीके से भी पढ़ना चाहते हैं पढ़ लें, पर material cost variance labour cost variance से एक बार पहले पढ़ लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। लेबर कॉस्ट material cost variance का फर्स्ट फॉर्मूला है मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, जिसका फॉर्मूला है standard cost minus actual cost. Same यहां भी रहेगा, labour cost variance का फॉर्मूला रहेगा standard cost minus actual cost, ठीक है। यहाँ एक छोटा सा डिफरेंस आएगा, वो मैं यहाँ लिख देती हूँ। मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस में क्वांटिटी लिखा जाता था, यहाँ पर हम उस क्वांटिटी को टाइम लिखेंगे। जिस तरह से हम यहाँ चेक करते थे कि कितनी क्वांटिटी लगी मटेरियल की, यहाँ हम चेक करेंगे कितना टाइम काम किया लेबर ने, ठीक है। तो यहाँ labour cost variance में क्वांटिटी का मीनिंग टाइम है, ठीक। और यहाँ पर हम प्राइस बोलते थे, मटेरियल का प्राइस, और यहाँ हम रेट बोलेंगे, ठीक है, कितनी रेट से लेबर काम कर रही है। ट्वेंटी रुपीज पर डे ले रही है, ट्वेंटी रुपीज पर आवर ले रही है, तो हम उसको रेट बोलेंगे, ठीक। यहाँ पर जहां भी हमने मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस में क्यू यूज किया है, क्वांटिटी यूज की है, यहाँ labour cost variance में हम उसको टाइम बोलेंगे। प्राइस बोला है मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस में जहां पर, वहां यहाँ हम labour cost variance में उसको रेट बोलेंगे। चलिए नेक्स्ट फॉर्मूला देखते हैं, material price variance. Material price variance का फॉर्मूला है एक्चुअल क्वांटिटी ब्रैकेट में standard price minus actual price. Same यहां भी यही रहेगा, labour rate variance, प्राइस की जगह क्या हो जाएगा, रेट। रेट वेरिएंस क्या होगा, एक्चुअल टाइम ब्रैकेट में standard rate minus actual rate, right. Next है material uses variance. Material uses, कितना मटेरियल यूज किया, इसको हम यहाँ बोलेंगे कितनी लेबर एफिशिएंट रही, कितनी एफिशिएंसी थी लेबर की, ठीक है। तो यूजेस की जगह यहाँ क्या बोलेंगे, एफिशिएंसी। तो मटेरियल यूजेस वेरिएंस का फॉर्मूला था स्टैंडर्ड प्राइस ब्रैकेट में standard quantity minus actual quantity. यहां हो जाएगा स्टैंडर्ड रेट ब्रैकेट में standard time minus actual time worked. अब ये जो W लगा है ना वर्कड का, एक्चुअल टाइम वर्कड इसलिए लगा हुआ है क्योंकि यहाँ पर हम एक्चुअल एफिशिएंसी देखना चाहते हैं लेबर की, और उस लेबर जितना भी टाइम फ्री बैठी रही, आइडल बैठी रही, जब लेबर ने काम नहीं किया, हम उस टाइम को अलग से दिखाएंगे, एफिशिएंसी वेरिएंस में नहीं दिखाएंगे। ये आपको और क्लियर हो जाएगा जब न्यूमेरिकल कराऊंगी।
यहाँ हम idle time variance अलग से दिखाएंगे। एक्चुअली ये एफिशिएंसी का ही पार्ट है आइडियल टाइम, बस हमने इसमें से वो टाइम जो फ्री बैठी रही लेबर, जिस टाइम में उसने काम नहीं किया, वो टाइम हम यहाँ अलग से दिखा देंगे। और कुछ नहीं करना है हमको, वो टाइम लेना है आइडियल टाइम और इनटू कर देना है, जिससे अभी हम यहाँ कर रहे थे स्टैंडर्ड रेट से। ठीक है, ये हो जाएगा आपका labour efficiency variance and idle time variance. Idle time variance क्यों आ सकता है? आइडल मींस फ्री बैठी है लेबर, कुछ काम नहीं कर रही है, है ना। आइडल क्यों बैठी होगी? हो सकता है पावर फेलियर हो गया हो, हो सकता है मशीन में कुछ डिफेक्ट आया हो, हो सकता है मटेरियल नहीं आया हो, सप्लाई नहीं आई हो मटेरियल की, हो सकता है स्ट्राइक हुई हो, लॉकआउट हुआ हो, कुछ भी रीजन हो सकता है जब लेबर बैठी होगी, वो काम नहीं कर रही होगी, उसको हम बोलेंगे आइडल टाइम। ठीक, नेक्स्ट है materialmix variance. जब एक से ज्यादा मटेरियल दिया होगा तब हम क्या निकालेंगे? Material mix variance. Material mix variance का फॉर्मूला है स्टैंडर्ड प्राइस ब्रैकेट में revised standard quantity minus actual quantity. और रिवाइज्ड स्टैंडर्ड क्वांटिटी का फॉर्मूला क्या था? रिवाइज्ड स्टैंडर्ड क्वांटिटी कुछ नहीं था, हमने टोटल एक्चुअल क्वांटिटी को स्टैंडर्ड क्वांटिटी के रेशो में डिवाइड कर दिया था। क्या होगा formula? Standard quantity divided by total standard quantity into total actual quantity. Same यहां भी ऐसे ही रहेगा। Labour mix variance formula होगा स्टैंडर्ड रेट ब्रैकेट में revised standard time minus actual time worked. Labour mix variance and labour revised efficiency variance दोनों एफिशिएंसी वेरिएंस का पार्ट होते हैं, इसलिए अभी और ट्री बना के बताती हूँ कैसे होगा ये। इसलिए यहाँ पर हमने एक्चुअल टाइम वर्क लिया है तो इसके दो पार्ट जो निकलेंगे ना उनमें भी एक्चुअल टाइम वर्कड ही लेंगे। ठीक है, अब बात आती है रिवाइज स्टैंडर्ड टाइम कैसे सॉल्व होगा। रिवाइज स्टैंडर्ड टाइम भी हम सेम तरह से सॉल्व करेंगे, स्टैंडर्ड टाइम के रेशो में टोटल एक्चुअल टाइम वर्कड को डिवाइड कर देना है बस। ठीक, बताती हूँ, standard time divided by total standard time into total actual time worked, यही वाला जो टाइम यहाँ बताया ना, इसी का टोटल। ठीक है, और न्यूमेरिकल में क्लियर होगा। फिर आता है एक और formula, material Revised uses variance, material revised uses variance का फॉर्मूला क्या है? स्टैंडर्ड प्राइस ब्रैकेट में standard quantity minus revised standard quantity, ठीक है। इसी तरह से यहाँ होगा labour revised efficiency variance formula होगा standard rate bracket standard time minus revised standard time. Clear? अब ट्री बना के बता देती हूँ दोनों का ट्री कैसे बनेगा। दोनों के ट्री में सिमिलैरिटी है। यहाँ पर हमने मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस को टू पार्ट्स में डिवाइड किया, material price variance and material uses variance, ठीक है। मटेरियल यूजेस वेरिएंस को हमने टू पार्ट्स में डिवाइड किया, material mix variance and material revised uses variance, ठीक। यहाँ पर क्या करेंगे, Labour cost variance को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, क्योंकि एफिशिएंसी का ही एक छोटा सा पार्ट निकाल के, आइडल टाइम निकाल के हमने एक और पार्ट बना दिया था। क्या क्या हो जाएगा, labour rate variance, एक होगा labour efficiency variance और होगा एक ideal time variance, idle time variance. Labour efficiency variance को हम फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, labour mix variance, labour mix variance and labour revised efficiency variance. Clear है? फॉर्मूले ये रहे और ट्री बनाकर मैंने आपको बता दिया। अब करते हैं न्यूमेरिकल सॉल्व। क्वेश्चन है, from the following particulars calculate labour cost variance. Standard labour force दी हुई है। स्टैंडर्ड मीन्स हमने क्या सोचा था कितने लेबर लगेगी और कितनी लेबर एक्चुअली लगी, कितना प्राइस सोचा था और कितना प्राइस में एक्चुअल हमको लेबर पड़ी, ठीक है। तो स्टैंडर्ड क्या दिया हुआ है, मेल टेन थाउजेंड आवर्स और फीमेल भी टेन थाउजेंड आवर्स। यहाँ पर आपको आवर्स में दे रखा है, हो सकता है क्वेश्चन में आए male hundred worked for hundred hours, यहाँ पर लिखा होगा हंड्रेड आवर्स, ठीक है। इसी तरह से फीमेल भी हंड्रेड लगी लगेंगी और हंड्रेड आवर्स काम करेगी फीमेल भी। और एक्चुअली आपको क्या दिया हुआ है, ट्वेल्व थाउजेंड आवर्स काम किया फीमेल ने, एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड आवर्स काम किया। तो हो सकता है एक्चुअल में ये लिखा है क्वेश्चन में मेल हंड्रेड और वर्क किया वन ट्वेंटी आवर्स। एग्जाम्पल के लिए बता रही हूँ, ऐसे भी आ सकता है क्वेश्चन में। फीमेल ने एट फिफ्टी, फीमेल ने हंड्रेड आवर्स काम किया, ठीक है। तो यहाँ क्या है, इनटू करके बता दिया है। हो सकता है आपको ऐसे डिवाइड करके भी दे दिया जाए, आपको मल्टीप्लाई करना होगा, क्योंकि हमें यहाँ पर एक्चुअल टाइम चाहिए। एक्चुअल टाइम कितना काम किया लेबर ने, तो हमें एक्चुअल टाइम कैसे निकलेगा, कितने लोग लगे और कितने टाइम काम किया, कितने आवर्स काम किया, वो आ जाएगा एक्चुअल टाइम मल्टीप्लाई करके, राइट। चलिए, स्टैंडर्ड प्राइस था point five and point two five male female का, और एक्चुअल प्राइस क्या रहा point six and point four. ये आपको मल्टीप्लाई करके बता दिया है। लास्ट में एक लाइन और लिखी है, due to machine breakdown, machine खराब हुई जिसकी वजह से वर्कर फ्री बैठे रहे, आइडल बैठे रहे फॉर सिक्सटी आवर्स। ठीक, इसको भी देखते हैं कैसे करना है। पहले टेबल फिल कर लेते हैं, ये जो मैंने बना रखी है यहाँ पर, male and female. Male standard time कितना है मेल का, टेन थाउजेंड आवर्स, फीमेल का भी टेन थाउजेंड आवर्स। स्टैंडर्ड रेट कितनी है, point five and point two five. Standard labour cost कितनी हो जाएगी, मल्टीप्लाई करके इन्होंने दिया ही हुआ है, ये हो जाएगा फाइव थाउजेंड और ये हो जाएगा five thou-, two thousand five hundred, five thousand and two thousand five hundred, total हो जाएगा सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ये हो जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक, अब आते हैं एक्चुअल पर। एक्चुअल टाइम कितना है, ट्वेल्व थाउजेंड आवर्स, फीमेल का है एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड, एक्चुअल रेट है point six zero and point four zero. ठीक, एक्चुअल लेबर कॉस्ट कितनी हो जाएगी, टोटल कितना होगा इसका, seven thousand two hundred, three thousand four hundred और टोटल होगा टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, राइट। चलिए अब आते हैं टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। अब आते हैं एक और टर्म दिया हुआ है यहाँ पर, आइडियल टाइम। आइडल टाइम में क्या करेंगे, वो टाइम जिसमें लेबर फ्री बैठी रही थी, कितना कितना दिया हुआ है, सिक्सटी आवर्स, सिक्सटी आवर्स, इसको भी हम आवर्स में लिखेंगे, ठीक है, आवर्स में है ये सिक्सटी आवर्स, सिक्सटी आवर्स। अब एक्चुअल टाइम वर्कड कितना होगा, एक्चुअल टाइम तो ये है और आइडल टाइम ये है, तो एक्चुअल टाइम में से आइडल टाइम माइनस कर देंगे तो क्या बचेगा, एक्चुअल टाइम वर्कड, कितना टाइम काम एक्चुअली किया लेबर ने, तो ये माइनस करके आएगा ट्वेल्व थाउजेंड माइनस सिक्सटी, ये आ जाएगा इलेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड फोर्टी और एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड माइनस सिक्सटी आ जाएगा एट थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर्टी, राइट। टोटल कर लेते हैं, ये होगा टू जीरो थ्री एट जीरो, ठीक है।
अब आता है एक और टर्म, रिवाइज्ड स्टैंडर्ड टाइम। जिस तरह से हम रिवाइज्ड स्टैंडर्ड क्वांटिटी निकालते थे वैसे ही रिवाइज्ड स्टैंडर्ड टाइम भी सॉल्व करेंगे। रिवाइज्ड स्टैंडर्ड टाइम का फॉर्मूला होगा standard time divided by total standard time into total actual time worked. ये जो एक्चुअली काम किया लेबर ने, इस टाइम को स्टैंडर्ड टाइम के रेशो में बांट देना है बस। तो मेल का क्या हो जाएगा, स्टैंडर्ड टाइम कितना है मेल का, टेन थाउजेंड, टोटल स्टैंडर्ड टाइम है ट्वेंटी थाउजेंड और टोटल एक्चुअल टाइम वर्कड है ट्वेंटी थाउजेंड थ्री हंड्रेड एटी। तो ये मेल का आ जाएगा वन जीरो वन नाइन जीरो। इसी तरह से सेम फीमेल का आएगा ten thousand divided by twenty thousand into twenty thousand three hundred eighty, ये भी आएगा वन जीरो वन नाइन जीरो। लिख लेते हैं दोनों nine zero one zero one nine zero. Total ये मैच करेगा क्योंकि इसी को हमने डिवाइड कर दिया है स्टैंडर्ड टाइम के रेशो में, ठीक है। तो टोटल तो यही रहेगा टू जीरो थ्री एट जीरो, राइट। चलिए यहाँ साइड में अपना एक ट्री बना लेते हैं, फिर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Labour cost variance को हम टू पार्ट्स में डिवाइड, थ्री पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। Labour rate variance, labour efficiency variance, idle time variance. Labour efficiency variance को फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, labour mix variance and labour revise efficiency variance. तो सबसे पहले सॉल्व करते हैं Labour cost variance. फॉर्मूला होगा standard labour cost minus actual labour cost. तो स्टैंडर्ड लेबर कॉस्ट टोटल आपको यहाँ दी हुई है सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और एक्चुअल लेबर कॉस्ट आपको दी हुई है टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, राइट। ये आ जाएगा थर्टी वन हंड्रेड एडवर्स, ठीक है, थर्टी वन हंड्रेड एडवर्स। अब सॉल्व करते हैं labour rate variance. Labour rate variance formula होगा एक्चुअल टाइम ब्रैकेट में standard rate minus actual rate. क्या क्या दिया हुआ है, actual time male and female, actual time दिया हुआ है Seven twelve thousand hours and eight thousand five hundred hours, twelve thousand and eight thousand five hundred. Standard rate minus actual rate. Standard rate male की दी हुई है पॉइंट फाइव और एक्चुअल रेट दी हुई है point six. Standard rate female की दी हुई है पॉइंट टू फाइव और स्टैंडर्ड एक्चुअल रेट फीमेल की दी हुई है पॉइंट फोर। सॉल्व कर लेते हैं, सॉल्व करके आएगा ट्वेल्व हंड्रेड एडवर्स, ये आ जाएगा twelve thousand sorry one thousand two hundred seventy five adverse और टोटल आएगा two thousand four hundred seventy five adverse, right. लिखते भी चले जाते हैं इसको, one hundred adverse. Labour rate variance two four seven five adverse, ठीक है, adverse. Labour efficiency variance solve करते हैं। Labour efficiency variance formula होगा स्टैंडर्ड रेट ब्रैकेट में standard time minus actual time worked. Labour efficiency variance का फॉर्मूला लिख लिया है। अब मेल फीमेल के लिए चेक करते हैं, male and female. Standard rate देखो अभी लिखी है यहाँ पर, स्टैंडर्ड रेट पॉइंट फाइव एंड पॉइंट टू फाइव है, तो point five and point two five. Standard time और एक्चुअल टाइम वर्क देखते हैं कितना कितना है। स्टैंडर्ड टाइम टेन थाउजेंड है दोनों का और एक्चुअल टाइम वर्कड है eleven thousand nine hundred forty and eight thousand four hundred forty. ये लिख लेते हैं। टेन थाउजेंड स्टैंडर्ड टाइम है दोनों का ही। एक्चुअल टाइम मेल का है वन वन नाइन फोर ज़ीरो और फीमेल का है एट फोर फोर ज़ीरो। सॉल्व करेंगे आएगा नाइन सेवेंटी एडवर्स और ये आएगा थ्री नाइन्टी फेवरेबल। टोटल करके आ रहा है फाइव एट्टी एडवर्स। लिख लेते हैं इसको भी, एफिशिएंसी को five eighty adverse, five eighty adverse.
अब सॉल्व करते हैं आइडल टाइम। आइडल टाइम बता चुकी हूँ, आइडल जब लेबर फ्री बैठी है कुछ नहीं करना है इसको सॉल्व करने में, आइडल टाइम लेंगे और स्टैंडर्ड रेट जिस जैसा हमने एफिशिएंसी में इंटू किया, क्योंकि एफिशिएंसी का ही पार्ट है, तो क्या करेंगे idle time variance में जो भी आइडल टाइम होगा इनटू स्टैंडर्ड रेट, तो मेल और फीमेल दोनों का ही आइडल टाइम 60 60 आवर्स था और स्टैंडर्ड रेट 0.50 एंड 0.25, 0.25, 25 सॉल्व करके आ जाएगा 30 एडवर्स एंड 15 एडवर्स और टोटल करके आएगा 45 एडवर्स, 45 एडवर्स। लिख लेते हैं इसको भी 45 एडवर्स। ठीक, अब क्योंकि labour efficiency variance से ही ये दो पार्ट निकल रहे हैं तो यहाँ पर भी एक्चुअल टाइम वर्कड का ही यूज होगा, एक्चुअल टाइम का यूज नहीं होगा, एक्चुअल टाइम वर्कड का यूज होगा। ठीक, फॉर्मूला लिख लेते हैं labour mix variance का। Labour mix variance का फॉर्मूला है standard rate bracket revised standard time minus actual time worked. Male and female दोनों के लिए चेक करते हैं। स्टैंडर्ड रेट अभी लिखी थी हमने 0.50 एंड 0.25। अब रिवाइज्ड स्टैंडर्ड टाइम लिखते हैं दोनों का। एक्चुअल टाइम वर्कड अभी लिखा था, इसको भी कॉपी कर लेते हैं यहीं से। एक्चुअल टाइम वर्कड 11,940 एंड 8,440 है, लिख लेते हैं 11,940 और 8,440। ठीक, अब ले देख कर आते हैं revised standard time. Revised standard time कितना कितना आया है दोनों का। रिवाइज्ड स्टैंडर्ड टाइम आया है 10,190 दोनों का ही। ठीक, 10,190, 10,190 सॉल्व करके आएगा 875 एडवर्स और ये आएगा 437.5 फेवरेबल। टोटल कर लेते हैं, टोटल आएगा 437.5 एडवर्स और टोटल को लिख भी लेते हैं labour mix variance में 437.5 एडवर्स। अब एक बचा labour revised efficiency variance.
फॉर्मूला होगा labour revised efficiency variance. Formula है स्टैंडर्ड रेट ब्रैकेट में standard time minus revised standard time, male and female. Standard rate अभी लिखी थी point five zero, point two five, standard time दोनों का ही टेन थाउजेंड है और रिवाइज्ड स्टैंडर्ड टाइम अभी लिखा ten thousand one hundred ninety, ten thousand one hundred ninety. Solve करेंगे तो आ रहा है ninety five adverse and forty seven point five adverse. Total आ जाएगा one forty two point five adverse. लिख लेते हैं टोटल को, forty two, one forty two point five adverse. अब इसका, इसका टोटल इससे मैच करना चाहिए और इन दोनों का, इन तीनों का टोटल इससे मैच करना चाहिए और ये सारे मैच हो रहे हैं। आप एक बार इसको सॉल्व करके ज़रूर देखिए। चलिए, आई होप आपके वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching, bye bye.